हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Janki gharelu tips. तो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको बहुत ही कमाल की टिप्स के बारे में बताऊंगी, जिसे ट्राई करके आप अपने गंदे से गंदे कपड़ों की मैल आसानी से निकाल सकते हैं और आप इस टिप्स को ट्राई करके अपने kapdo par lage jiddi से जिद्दी दाग भी हटा सकते हैं। दोस्तों, आपके कपड़े पर चाहे जैसा भी दाग लगा हो, जैसे कि सब्जी का दाग और हल्दी का दाग, तेल गिरने का दाग, पसीने का दाग और ऐसे कई तरह के दाग हमारे कपड़ों पर लग ही जाते हैं, तो आप इन सभी दागों को आप इस ट्रिक की मदद से आसानी से साफ कर सकते हैं और इसमें ना ज़्यादा आपकी मेहनत लगेगी और ना ही ज़्यादा पैसे। बस इसके लिए आपको चाहिए दो या तीन रुपए का एक नींबू और थोड़ा सा नमक। फिर आप इससे आसानी से अपने kapdo par lage jiddi से जिद्दी दाग हटा सकते हैं। और ये दो चीजें, नमक और नींबू, आपके घर पर ही अवेलेबल होती हैं, तो ये बहुत ही आसानी से आपके घर पर ही मिल जाएंगी। तो दोस्तों, ये बहुत ही आसान तरीका है अपने कपड़ों पर लगे जिद्दी से जिद्दी दाग निकालने का। तो आइए जानते हैं कि हम इस नींबू और नमक की मदद से अपने कपड़े कैसे साफ करेंगे। तो आप देख सकते हैं, मैंने सबसे पहले यहाँ पे छोटा सा एक बर्तन ले लिया है और फिर हम एक नींबू ले लेंगे और हम नींबू को काट लेंगे। फिर हम इस कटे नींबू के ऊपर थोड़ा सा नमक लगाएंगे। फिर हमें एक गंदा या फिर जिसपे दाग लगे हों वो कपड़े लेने हैं। तो आप देख सकते हैं, मैंने एक गंदा कपड़ा ले लिया है। अब हम इस नींबू और नमक को इस कपड़े पर रगड़ेंगे और आपको पाँच मिनट तक इस नींबू और नमक को अपने गंदे कपड़े पर रगड़ना है। तो आप देख सकते हैं, मैंने पाँच मिनट तक इसे ऐसे ही रगड़ लिया है और आप लोग देख सकते हैं कि जहां मैंने नींबू और नमक रगड़ा है वहां का कपड़ा कितना साफ और चमकीला दिख रहा है और जहां पर हमने नींबू और नमक को नहीं रगड़ा है वहां का कपड़ा एकदम वैसा ही है जैसा पहले था। तो आप भी इस ट्रिक से अपने गंदे से गंदे कपड़े को साफ कर सकते हैं और आपके कपड़े पर लगे जिद्दी से जिद्दी दाग भी हटा सकते हैं। तो आपको हमारी ये ट्रिक कैसी लगी हमें comment में ज़रूर बताएं और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारे इस video को एक लाइक भी कर दें और video को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।